जब्मो कस्मीर में सेना को आतंकियों के खिलाब बड़ी काम्या में बिली सेना ने मुडवेर में तीन आतंकियों को मार गिरा है लेकिन दुख्या बात यह है कि हमारे सीयरे पीएफ के एक डिप्टी कमांडन्ट गायल हुए और साथ में एक सिबिलियन भी अपने जान गवा दिया अभी तक इस साल के दरान स्रीनगर सहर में साथ कामियाव आपरेशन किये जा चुके हैं इन साथ आपरेशन में 16 आतंकिवादियों को मारा गया है इस साल कुल 72 आपरेशन में 177 आतंकिवादियों को मारा गया है इसमें बड़ी तदाद विदेशी आतंकिवादी की है जिसका संबंद पाकिस्तान से है इस अतंकवादी जो मारे गए थे वो पाकिस्तान से जूड़े थे अतंकवादियों की मुझूद की जयानगारी मिलने के बाद सुरक्षा वलो में बटमालू के फिर्दोसाबाद इलाके के में देर रात तक करिब धाई बजे तक कहराबंदी की तलास अभ्यान शुरू थी अतंकवादियों ने सुरक्षा वलो पर गोलिवारे किये जिसके बाद तलास अभ्यान मुटवेर में तब्दिल हो गया अधिकारियों ने मुटवेर में कोर्शन रियाज नाम के एक महिला की मौत हो गये महीं से आरपीएफ के दो जबान घाय मुटार के गोले दागे भारती सेना ने भी इसका मुतोर जवाब दिया पाकिस्तानी सिना ने सुबह करीब पोने साथ बज़े बिना किसी उकसावे के संगर्ष विराम का उलंगन करते हुए बालाकूड और मेंडर सेक्टर में छोटे हातियारा से गोलीवारी और मुटार क यहां की गोले दागने लगे पाकिस्तानी सिना इस महीन ने 24 वार्ष Saviraam समझोते का उलंगन कर चुकी है रजोरी जिले में सुंदर बनी सेग्टेर में नींतर रख्य के पास मंगलवार को पाकिस्तानी सिना ने संगर्ष विरामसम्जोते का उलंगन करते उए भारी गोली बारी के थी उस कोली बारी में हमारे एक ज़़ान भी सहीत हो गया थे और दो ज़़ान घ्यायल हो गया थे अगर आप इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले शाथा बेल आइकन दवा दे ताकि time मारी चैनल से जुड़ी हर कबार आपको मिलती रहे